नमश्कार दर्शको स्वागत है आप सभी का C.I.E.T.N.C.R.T. के लाइफ़ोन कारिक्रम में मैं खृती वढ़ेरा जूट चुकी हूँ आप सभी के साथ और आप हमें देख रहे हैं PME विद्या के चानल नंबर 7 पर ये जो सत्र है ये कक्षा सात्वी के हिंदी के विद्यारतियों के लिए रहेगा और जिस पार्ट पर आज हम चर्चा करेंगे वो रहेंगे रहीम के दोहे और एक बहुत खास महमार हमारे साथ स्टूडियों में उपस्थित है मैं पर इच्यकराना चाहूँगी डॉक्टर नीलकंट कुमार जी का CIT NCRT में कार रथ है स्वागत है आपका नमस्कार कित्य जी और सभी दर्सकों का अभिवादन इससे पहले आज का हम सत्र ये शुरू करें आज की बाचीज से पहले आपको यार दिला दें अगर आपकी कोई जिग्यासा हो कोई सवाल आप पुछना चाहें तो हमारे टोल-free numbers डाइल करें नमबर रहेंगे एक आट शूर ने शूर ने एक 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 दो चे पांच और दूसरा नमबर रहेगा एक आट शूर ने शूर ने एक एक दो एक नौनौ इस कारेक्रम की live streaming देखने के लिए हमारे official YouTube channel पर जाए NCRT official और वहाँ भी live chat box में आप अपने सभी सवाल हमसे साजा कर सकते हैं हम पूरा प्रयास करेंगे कि कारेक्रम की अंतिम घड़ी में आपके भेजे गए सभी प्रशन लें और हमारे export उनका जवाब दे और email के जरीए भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं mail करें dth.class7-ciet.nic.in पर तो चले शुरू करते हैं आज की इस बाचीत को जिसमें हम रहीम के दोहे पढ़ने वाले हैं एक बार पुना स्वागत करूंगी आपका डॉक्टर निलकंट जी दोहे तो अकसर चटी साथवी कक्षा से हम अपने विद्यारतियों को पढ़ाने शुरू कर देते हैं पर मुझे लगता है क्योंकि अपक्षा साथवी के विद्यारती हैं तो यहाँ पर लेकक के बारे में भी थोड़ा जानना जरूरी है तो मैं चाहूंगी इससे पहले आप दोहो तक जाए या उनके अनुवाद तक जाए थोड़ा सा रहीम जी के बारे में ही हमारे दर्शकों से साचा करें कुछ धन्यवाद कीरती जी किसी भी कविता को पढ़ने और समझने के लिए आवस्यक है कि आप कवी के बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त करें चाहे तो आप कविता का पाठ पहले कर सकते हैं, चाहे अगर आपकी विशेश रूची हो तो कवी के बारे में भी पहले जानकारी प्राप्त कर सकते हैं दोनों तरीका विद्यालेओं में अपनाया जा रहा है और अपनाया जाता है तो चुकी रहीम के पांच दोहे सातिमी की किताब में हैं, तो बेहतर यह होगा कि रहीम के दोहों को पढ़ने से पहले थोड़ी सी जानकारी इस बार हम रहीम के बारे में प्राप्त कर लें रहीम का पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था खान खाना उनकी उपाधी थी मूल नाम उनका अब्दुल रहीम था अब्दुल रहीम के बारे में सबसे पहली जानकारी तो ये इस्टेज के लोगों को होना चाहिए खासकर विद्यारतियों और सिक्षकों को कि रहीम बैरम खां के पुत्र थे और बैरम खां हुमायू जो मोगल बाद साह थे और हुमायू के पस्चात अकबर इन दोनों के अत्यांत प्रिय थे हुमायू के बाद जब अकबर बहुत कम उम्र में गद्धी पर बैठे थे तो बैरम खान ने ही उनकी देखरे की उनका लालन पलन किया और एक तरह से बैरम खान ही कहिए कि राजा का कारिय भार सभालते थे अकबर के नाम पर तो वो थे बैरम खान और उन्हीं बैरम खान के पुत्र थे रहीं तो इनकी जो ट्रेनिंग हुई इनकी जो सिख्षा दिख्षा हुई वो पूरी तरह से मुगलिया संस्कृति के दौरान और इसलिए वो कलम से भी लिखते थे और तलवार से भी लिखते थे लेकिन कलम से लिखी हुई बातें हम आप आज भी पढ़ रहे हैं रहीम रहें या ना रहें तो ये थे रहीम रहीम की सिख्षा दिख्षा जिस प्रकार से हुई उसमें वो एक तरह के बहुभासिक व्यक्ति थे बहुत सारी भासाओं की जानकारी उन्हें थी तुरकी, फार्शी, संस्कृत, हिंदी इन सारी भासाओं की अच्छी खासी जानकारी रहीम को थी और उन्होंने सारे भासाओं में लगभग अपनी बातें कहीं हैं लिखी हैं तुरकी से तो फार्शी में उन्होंने बाबर की आतमकथा का अनुवाद भी किया था जिसका नाम था तुजू के बाबरी तो ऐसे थे रहीं जो बहुत सारी भासाओं के जानकार थे जो बैरम खान के पुत्र थे जो युद्ध में भी निपुन थे लेकिन अपने अनभाव से सिंचित अपने अनभाव से बनी हुई कविताएं भी कहते थे करते थे और उनके दोहे आज हमारे समख्य है और यही नहीं वो बहुत सारी भासाओं की जानकारी के साथ साथ बहुत सांस्कृतिक व्यक्ति भी थे आप नाम से समझ सकते हैं कि मुगलिया दरवार में पले पढ़े इसलाम धर्म के अन्याई थे लेकिन उन्होंने जो रचनाएं लिखी हैं वो क्रिस्न के उपर भी लिखी हैं तो उन्होंने एक व्यापक हरदय को लेकर व्यापक अनभव को लेकर और इस दीन दुनिया में जो सबसे निचले तबके पर बैठे हुए लोग हैं उनको भी ध्यान में रखकर अपने दोहे कहें हैं और इसलिए जो उनके समकालीन तुलसी दास थे उन्होंने रहीम को याद करते हुए लिखा है कि वो ऐसे व्यक्ति थे जिनकी आखें हमेशा नीचे की तरफ रहते थे जानकारी तो उनकी बहुत उची थी दरसन उनका बहुत उचा था लेकिन नजरें नीची होती थी कहने का मतलब ये कि बिलकुल वो जमीनी सच्चाई से वाकिफ थे और दीन और दुख्यों के सहायक माने जाते थे तो ऐसे थे रहीम इसलिए उनके दोहे भी उनकी कविताएं भी सामान यसे सामान व्यक्ति को भी संबोधित करती हैं और उपरी स्टर तक भी राजाओं और महाराजाओं तक भी जाती है दर्बारी संस्कृती तक भी जाती है कुछ एक विधा है थोड़ा सा इस बारे में भी बताएं कि दोहा क्या है निस्चितरूब से दोहा अगर आप पढ़ रहे हैं तो उनके बारे में जानकारी भी तो होनी ही चाहिए बिल्कुल तो अवस्यक है कि दोहे के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लें, हलाकि ये सात्मी कच्छा के विद्यार्थी हैं, तो विद्यार्थी को दोहों के बारे में जानकारी हो ना हो, सिक्षकों और सिक्षकाओं को दोहों के बारे में जानकारी अवस्य होना चाहिए, किरती जी, तो दोहा एक प्रकार का छ च्छंद होते हैं और चंद का मतलब ये होता है कि जिस नियम में बंद कर आप अपनी कविताएं लिखते हैं अपनी रचनाएं लिखते हैं वो चंद कहे जाते हैं और ये चंद मात्राओं और वर्नों के अधार पर निरधारित होते हैं आपने पढ़ा होगा आई-इ,e,a,a तो ये जो स्वरगंजन हैं और इसे जो मात्राएं बनती हैं इन मात्राओं के आधार पर कुछ छंद बनाए गए हैं निर्मित किये गए हैं और कुछ वर्नों के आधार पर तो जो मात्राओं के आधार पर छंद हैं उन्हें मात्रिक छंद कहते हैं और जो वर्न के आधार पर है उन्हें वार्नीक शंद कहते हैं लेकिन यह मातरिक शंद है दोहा और इसमें 13 और 11 की मात्राओं में चार हिस्से होते हैं पहला हिस्सा 13 की मात्रा में होगा फिर 11, 13, 11 ऐसे होता है तो उस नियम के विस्तार में हम नहीं जाएंगे क्योंकि वो विद्यारतियों के उच्छ स्तर की बात है पर इतना जरूर जानने कि दोहा एक खास तरह का छंद है और दोहों को गाया भी जा सकता है दोहे गाये भी गए हैं, कवीर के दोहे, रहीम के दोहे और भी दोहे हैं बहुत सारे लोगों ने दोहों में अपनी रचनाय की हैं तो उनको संगीत के नियमों के अनुसार राग राग नियों के अनुसार ये लिखा जाता है इसलिए इनको गाया जा सकता है ये ये भी होते हैं तो आप रहीम के दोहों को पढ़ते हुए उनको गा भी सकते हैं पढ़ जाए तो रहीम के दोहें आपको मिल जाएंगे जिनकों की लोगों ने बड़े सुर में गाया है और जिनकों सुनते सुनते ही दोहराया सकता है अच्छा एक और बात है दोहूंकार्थ समझने के संदर्भ में अगर आपने उसका उचित पाठ कर लिया और सुन लिया तो वह ब द्यारतियों को दोहा च्छन्द का पाठ अवस्य सिखाएं अगर वो नहीं बताते हैं तो उन्हें यह अवस्य कहें कि आप NCRT की साइट पर जाकर या YouTube पर जाकर या किसे भी आप अवस्य सिखाएं और उसी तरह से दोहों का पाठ करना तारम भखरें तो अब हमने जान लिया है कि रहीम जो कवी है वो वो कौन थे इस पाठ में और दोहों के बारे में भी जान लिया तो अब लगता है पाठ की ओर बढ़ना चाहिए डॉक्र निलकंट जी और अब दोह पढ़ने चाहिए हमें जी जी हमारा मूल उद्देश से तो यही है कि इन दोहों में रहीम ने जिन अनभाओं का बड़े संचेप में और सारवर्वित रूप से वर्णन किया है उनका अर्थ आप सब के समक्ष आए और उस अर्थ का विस्तार भी आपके समक्ष आए तो अवस संबंधित प्रस्ण भी लेते रहेंगे अगर कोई जिग्यासा कोई बात आती है तो जी पहला ही है दोहा कही रहीम संपति सगे बनत बहुत बहुरीत विपत कसाउटी जे कसे तेई साचे मीत तो अब देखिए कि दोहे कि प्रारंभ में ही रहीम ने अपना नाम रख दिया ह ताकि सब को पता चल जाए कि ये रहीम के ही दोहे है तो रहीम जी कह रहे हैं कि कही रहीम संपति सगे बनत बहुत बहुरीत रहीम कह रहे हैं कि अगर आपके पास संपति है धन है या आज के संदर्व से अगर आप जोड़ना चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि अगर आप किस कि यह उस्य परम्पदपर हैं संत्तिवान हैं धन्वान हैं हर तरह से अगर आप कित वर है तो ऐसी स्थिमेंonnello होता है बनत बहुत बहुरीत बहुत लोग बन जाते हैं बहुरीत रीत मतलब प्रकार से बहुत लोग बहुत प्रकार से आपके सगे बन जाते हैं सगे मतलब अपने तो रहीम कह रहे हैं कि अगर आपके पास संपत्ति है धन है मतलब कि आप एक बेहतर इस्थिती में हैं तो ब अपने बनने की कोशिस करते हैं और अपने हो भी जाते हैं आपने देखा होगा कि जो धनवान लोग हैं जो अच्छी स्थिती में हैं उनके कई मित्र हो जाते हैं और बहुत लोग अलग-अलग प्रकार से मित्र बनने की कोशिस भी करते रहते हैं लेकिन जैसे ही उस व्यक्त क की स्थिती बदलती है स्थिती बदलते ही बहुत सारे मित्र जो मतलवी होते हैं या मतलव से उनके समक्षिया पास आते हैं वो दूर हो जाते हैं कठिन परिस्थिती में मुस्किल स्थिती में सच्चे मित्र ही सिर्फ रह जाते हैं जो उनके संग बचते हैं तो रहीम यही कह र रहे हैं अपने इस दोहे से कि विपति कसावटी जे कसे विपति का मतलब विपति अब देखिए ये चुकि ब्रज भासा में है तो देशज सब्दों का उपयोग आपको यहां पर विपति दिखाई पड़ रहा है हिंदी में अगर आप इसको लिखेंगे तो यह सब्द क्या ह विपति हो जाएगा लेकिन यह विपति है तो विपति कसावटी जे कसे विपति के संकट की कसावटी पर जो कसा जाए सच्चा मित्र वही होता है कसावटी के बारे में आप जानते हैं कि कसावटी एक तरह का पत्थर होता है और सोने को अगर जाचना पर रखना हो तो उस पास आप ले जाएं तो वो आपको बता देगा कि ये सचमुच में सोना है या नहीं है तो रहीम कह रहे हैं कि विपत्ती की कसावटी पर जब कोई कसा जाए कहने का मतलब विपत्ती की स्थिती में जो आपके साथ रहे वही सच्चा मित्र होता है कहने का मतलब संकट की घड़ की इस्तिती कसोटी की तरह है जिस पर कसकर ही सच्चे मित्र का पता लगता है अब हम इस दोहे का अर्थ और अर्थ विस्तार कर चुके हैं विद्यार्थी चाहें तो अपने जीवन से अपने मित्रों से अपने घर परिवार से जोड़ कर इस अनभव को विस्तार दे सकते हैं उनके जीवन में भी कभी न कभी ये अनभाव अवश्य आया होगा, तो आप अपने अपने जीवन से इसको अवश्य जोड़ें और अर्थ को और भी विस्तार दें. अब हम अगले दोहे की तरफ बढ़ते हैं, अगला दोहा है, जाल परे जलजात बही तजी मीनन को मोह, रहिमन मचरी नीर को तव नचाड़त छोग। अब मित्रता का, प्रेम का, स्नेह का एक और उदाहरन रहीम दे रहे हैं। वो कहते हैं कि जाल परे जलजात बही, मचली पकरने के लिए मचवारा जब जाल डालता है, तो जाल डालते ही पानी बाहर आ जाता है और मचली जाल के अंदर। तो रहीम कह रहे हैं कि पानी और मचली इन दोनों का प्रेम अलग अलग प्रकार का है। अब देखिए कि जैसे ही मचली जाल में बाहर निकलती है पानी तुरंत वापस अपने इस्थिती में चला जाता है नदी में कहने का मतलब वो तुरंत मचली को त्याग देता है लेकिन मचली ऐसी है कि पानी के उस प्रेम में सनेह में लगाव में अपने प्रान त्याग देती है लेकिन उससे अपनी मित्रता को नहीं छोड़ती है तो मचली का प्रेम अलग प्रकार का है और जल का प्रेम अलग प्रकार का है तो जल के प्रेम को एक तरह से आदमी के लिए उदाहरन के रूप में लिया गया है कि आप जब संकट की इस्थिती में फसते हैं तो जो जल की तरह लोग होते हैं वो तुरंत निकल जाते हैं लेकिन जो सच्चे मित्र होते हैं जो सचमुच आपसे प्रेम करते हैं और स्नेह करते हैं वो जालक की इस्थिती में होने पर भी आपके लिए अपना प्रेम नहीं त्यागते हैं यही उनका सभाव होता है अच्छे व्यक्ति का यह सभाव है कि परिष्थिती कितनी भी कठिन हो वो आपका साथ नहीं छोड़ेगा और कुछ लोग जल की तरह होते हैं जो तुरंत कठिन परिस्थिती को देखते ही वहाँ से बाहर हो जाते हैं निकल जाते हैं आपका साथ छोड़ देते हैं अब अगले दोहे की तरफ हम आगे बढ़ते हैं तरवर फल नहीं खात है सरवर पित नपान कही रहीम परकाज हित संपति सचहिं सुझान अब ये पेड के बारे में कहा जा रहा है रहीम उदाहरनों के माध्यम से अपनी बात कहते हैं कह रहे हैं कि जो पेड़ है या पेड़ के साथ साथ दोहनों एक दो और उदाहरन भी दिये हैं कि तरवर फल नहीं खाता है सरवर पित नपान पेड़ फल लगाता है लेकिन उस फल को वो खुद कभी नहीं खाता है इसी प्रकार सरोवर तालाब पानी को कभी खुद नहीं पिता दूसरों के लिए ही वो संचित करता है कही रहीम परकाज हित संपति सचहिं सुझान अब रहीम कह रहे हैं कि जो अच्छे लोग होते हैं जो सजन लोग होते हैं वो दूसरों के हित में ही सारी संपति का अरजन करते हैं तो जो सजन लोग हैं वो तरवर के समान पेड़ के समान होते हैं तालाब के समान होते हैं जो अपने लिए कुछ भी संचित नहीं करते हैं जैसे पेड़ फल नहीं खाता जैसे तालाव खुद अपना पानी नहीं ग्रहन करती, उसी तरह से सज्जन व्यक्ति भी अपने द्वारा संचित सुकर्मों को, धन को या और भी अनेक चीजों को दूसरों के लिए ही संचित करते हैं, दूसरों के लिए ही जमा करते हैं, वो कभी खुद ही उनका है, जिसकी और हम आगे बढ़ते हैं, दोहा है, ठोथे बादर क्वार के जों रहीम घहरात, धनी पुरुस निर्धन भे करे पाचली बात, रहीम कह रहे हैं कि जो क्वार के मौसम में, मतलब बारिश के बाद जो आस्विन और कार्तिक का मौसम आता है, आपने देखा होगा, कि उस मौसम के जो बादल होते हैं, वो कभी बरस्ते नहीं, जो क्वार के, उनको क्वार कहा जाता है, क्वार का मौसम क्वार नक्षत्र, तो उसके बादल कभी बरस्ते नहीं, वो आते तो हैं, लगता है कि उनमें पानी है, लेकिन हकीकत ये होता है कि वो सिर्फ गरजते है वो बरसते नहीं है जे ऐसे बादल के लिए ये मुहावरा प्रचलित है कि जो बादल गरजते हैं वो बरसते नहीं तो क्वार के बादल के बारे में कहा गया है कि क्वार के बादल भी ऐसे ही होते हैं तो अब एक उदाहरन क्वार का लिया गया है जिसके बादल बरसते नहीं दिखाई तो पड़ते हैं कि वो बरसेंगे अब इस उदाहरन के माध्यम से रहीम कह रहे हैं कि धनी पुरुष निर्धन भये जब धनी पुरुष भी निर्धन हो जाता है जिसके पास संपत्ति है और संपत्ति हीन हो जाए तो ऐसी स्थिती में उसकी भी परिस्थिती उसकी भी स्थिती उसी क्वार के बादल जैसी हो जाती है जिसमें वो अपनी पिछली बातों को ही याद करता है करे पाचली बात, पिछली बातों को याद करता है कि एक समय वह बहुत धनवान था और उसी गरज को आप सुन सकते हैं क्योंकि हकीकत में उसके पास धन और यस तो नहीं होता नहीं उनके जोग भी जीवन के अनभव हैं, चाहे किसी को उन्होंने धनी से निर्धन होते हुए देखा हो, चाहे उन्होंने अपने जीवन में सज्जन्नों को देखा हो, खेर सज्जन तो वो खुद ही थे, तो उनका अपना ही उदाहरन मुझे लगता है, परियाब तो होगा, तो रहीम के सारे अनभव इन दोहों में आपको दिखाई पड़ेंगे, और एक जो अच्छी और मज़ेदार बात ये भी है करती, कि इन दोहों की भाषा बहुत सरल और सहज है, एक संस्कृत का जानकार व्यक्ति, एक भार्षी का जानकार व्यक्ति, एक तुर्की का जानकार व भाषाओं की रखने वाला व्यक्ति, बिलकुल सहज और सामान्य लोगों की भाषा में बात करे, देसज भाषा में बात करे, ये बहुत रोचक है, इसका कारण ये है कि उनके कंसर्ण, उनकी समवेदना, उनकी भावनाएं, दीन दुख्यों से या ऐसे अन्य लोगों से प्रक्षम हो पाए, और मैं तो कहूंगा कि इन दोहों की प्रसांगिक्ता आज भी है, अगर आप इन दोहों को देखें, तो आज भी विद्यार्थी, शिक्षक या कोई भी अपने जीवन से इनको जोड़कर देख सकता है, और समझ सकता है, आज भी जो सज्जन व्यक्ति ह वो धन और समपत्ति इन चीजों को अपने लिए नहीं रखता, ऐसे तमाम उदाहरन आपको इस देश में मिल जाएंगे, और ऐसे उदाहरन भी आपको मिल जाएंगे, जहां लोग अपने अलावा और किसी के बारे में सोचते ही नहीं, तो ये दोनों उदाहरन हमारे समक्ष हैं, तो इसका मतलब है, ये भले ही तब उस काल में लिखे गए, पर आज भी हम अपने आज के जीवन के संदर में जोड़कर बिल्कुल देखा जाएंगे, आज के लिए भी ये दोहे उतने ही प्रासांगिक हैं, मैं तो कहूंगा कि अब जब लोग ज्यादा मतलबी होते ज हैं, और ज्यादा व्यक्तिगत होते जा रहे हैं, अपने उपर उनका ज्यादा ध्यान है, ऐसे में इन दोहों की महत्ता और बढ़ गई है, और कम से कम हमारे जो किशोर बच्चे हैं, कम उम्र के बच्चे हैं, जो अभी सीख सकते हैं, उनको तो ये बातें जरूर सिखानी चाहिए और बतानी चाहिए, चाहे रहीम के दोहे हों, चाहे कबीर के दोहे हों, वो पढ़कर समझते हैं, एक तो अपने ट्रेडिशन को भी, अपनी संस्कृती और परमपरा को भी समझते हैं, और दूसरी बात, उस समय की जानकारी के हिसाब से, आज की बात को भी बेहतर तरीके से समझते हैं अब एक और दोहा है हम उसे पढ़ लेते हैं और फिर उस दोहे के पर साथ हम दूसरे प्रसंद कुछ भासा की बात भी करेंगे अब रहीम कह रहे हैं कि धर्ती की सी रीत है सीत घाम और मेह जैसी परे सो सही रहे चाओं रहीम यह देह अब इसको समझने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है कि अब दुवारा इसको पढ़ हैं तो समझ में यह बात आएगी कि धर्ती की सी रीत है धर्ती की सी की सी मतलब जैसी धर्ती जैसी ही रीत है धर्ती की क्या रीत है सीत घाम और मेह सीत का मतलब ठंड चाहे ठंड पड़े घाम का मतलब गर्मी चाहे घर्मी का मौसम हो चाहे मेग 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 हमारे सरीर को भी हमारे देह को भी धर्ती की तरह ही होना चाहिए कि हर परिस्थिती में सीत गाम और मेह से यहां आशय यह है कि दुख की स्थिती में चाहे दुख की गर्मी हो कथिन परिस्थिती हो चाहे शांत परिस्थिती हो चाहे सुख की स्थिती हो हर परिस्थिती में हमे उसके अनुसार ही अपने मन को शरीर को सहन करने के लाइप बनाना चाहिए तो यही इस दोहे का अर्थ है कि मनुष्य भी मनुष्य का सरीर भी धर्ती की तरह हो कि वह सारी परिस्थितियों को विपरीत परिस्थितियों को भी और बेहतर परिस्थितियों को भी इससे जुड़ जाए उससे अपने आपको अनुकूलित करे तो ये इस दोहे का अर्थ है अब हम इन पाँचो दोहों का अर्थ कर चुके हैं दोहा छंद में है ये आप समझ चुके हैं भासा ब्रज है ये भी आप जान और समझ चुके हैं कहीं अपने किर्ति जी उधारन देखा होगा जहाँ एक ही सब्द खास करके व्यंजन वर्णों की आवर्ती बार-बार दिखाई पड़ती है जैसे बनत बहут बहुरीत बनत बहुत बहुरीत बनत बहुत बहुरीत अब देखिए बा वर्ण है न इसकी आवर्ती हो रही है बनत बहुत बहुरीत. अब ये ऐसे जब किसी एक व्यंजन वर्न की आवरती बारबार होती है तो भासा का ये खास प्रियोग है. आपने आजकल के चैनलों को भी देखा होगा कि ऐसे ही एक रिदम वाले सब्दों को दे कर स्टोरी बनाते हैं. रिदम क्रियेट करने के लिए लए बनाने के लिए और भासा की दुनिया में अलंकार की दुनिया में इसे हम अनुप्रास अलंकार कहते हैं. बनत बहुत बहु रीत या एक और उदाहरन है जाल परे जल जात बही अब देखिए जल जात जल जात जावर्न की आवर्ती हो रही है लगातार तो यहां पर भी भासा का उसी तरह का प्रियोग आपको दिखाई पड़ेगा तो रहीम के दोहों में आपको उदाहरन दिखाई पड़ेंगे कि उदाहरन के साथ जीवन के जो भोगे हुए सत्य हैं उनकी पूस्टी की गई है तो एक तरह से यह जीवन सत्य है उनका अपना अनुभाव भी है तो यह हैं रहीम के दोहे और रहीम अब अगर कोई हमारे पास प्रस्न हो सवाल हो और कोई क्वेरियों हम बलक क्योंकि परिक्षा का समय नजदीक है तो परिक्षा की दृष्टी से दोहों के अनुवाद को कैसे पढ़ना है या कैसे समझना है थोड़ा सा बता देजें देखिए परिक्षा की दृष्टी से तो मैं बताना पसंद नहीं करता क्योंकि मेरा मानना है कि जो भी कारी होना है परिक्षा के पहले होना परिक्षा के दवरान कुछ नहीं हो सकता ये करिक्षा के लिए जो किया गया कार्य है वो परिक्षा के बाद खत्म भी हो जाता है लोनों स्थिती में आप उसका उत्तर कर सके आपकी समझ होनी चाहिए कि ऐसे और भी दोहे जब आपके समक्ष आएं तो आप उनको तुरंत देखकर उसका अर्थ कर लें अब परिक्षा की दृष्टी से करना हो तो आप पहले यह करें कि यह ब्रज भासा में है अब आप खड़ी बोली हिंदी में मैं और आप जब गई लिखे गए इन दोहों को हिंदी में लिख डालिए तोसिस कीजिए कि हिंदी में अनुवाद करें तो आप उसको लिख डाले हिंदी करके तो आपके समझ में जैसे विपत्ती है आप इसको हिंदी में इसके लिए सब्द लिखें विपत्ती है ना ऐसे ही जितने और सब हैं वो भी आप उदाहरण के लिए ले सकते हैं जैसे उदाहरण के लिए बादर एक सब्द है बादर बादर के लिए हिंडी में बादल लिक़ दीजिए तो जैसे ही आप ये की करेंगे तो हंदी और ब्रज के समब्ध को आप संभ calculated यह बात हमेंसे आपको याद रहेगी और आखरी दोहे में जैसे हमने बहुत से ऐसे ब्रजभाशा के शब्द पढ़े जिसमें सीथ लिखा था घाम लिखा था मेहे लिखा था तो जो अनुवाद आपने बताया भी तो उन सभी को हिंदी में अनुवाद करके जब लिखेंगे विध्यारती इसे भासा के सौंदर्य के बारे में भी भासा के बारे में भी जानकारी बढ़ेगी और सब्दों का जो स्टॉक आप कहते हैं सब्द संचय धन के रूप में आपके पास बहुत सारे सब्द आने लएंगे चाहे वो संस्कृत से हिंदी में करें अवधी से हिंदी में करें या ब्रज से हिंदी में करें तो आप शीत को शीत बहुत हिवारी किया आपने बातों बातों में बता दी हैं आज हमारे साथवी कक्षा के विद्यारतियों को डॉक्टर निलकंट आप समय समय पर हमसे जुड़ते हैं और इतनी महत्पून जानकार हैं आज आपने साजा के इस पार्ट के बारे में आज हमसे जुड़ने के हो में का पिचर्चा करेंगे कहीं न जाएं हमारे साथ बने रहें लौट कर आ रहे हैं एक छोटे से अंतराल के बाद